हेलो स्टुदेंट्स वेलकम बैक तो कॉस्स लॉक्स और गैनिक केमिस्ट्री सीरीज में हम लोगों ने अलकाई ग्रूप्स को डिसकस कर लिया है और और भी इंपोर्टेंट टॉपिक्स कवर अब कर चुके हैं उसका पूरा लिंक डिस्रिप्शन में है आज हम इसी सीरीज में आगे बढ़ने वाले हैं आज का हमारा टॉपिक है आयूपीसी नॉमन्क्लेचर नाओ आयूपीसी एक और गैमिस्ट्री की जिसने कुछ सेट आफ रूल्स दिये हैं जिनके हेल्प से हम लोग और गैनिक कंपाउंड की नेमिंग कर पाते हैं नाओ एज वी नो देर आर वेराइटीज ओफ और गैनिक कंपाउंड एग्सस्टिंग बहुत सारे नैचुरल हैं बहुत सारे सिंतिसाइज हैं सो हम लोग को उनकी नेमिंग कर पाना अच्छे से आना चाहिए सो जो इसका एक बेसिक नेम का स्ट्रक्चर है वो यहाँ पर दिख रहा है आपको जिसमें की वर्ड रूट रहता है फिर उसके प्रिफिक्स रहते हैं और सफिक्स रहते हैं जो suffix हैं वो दो parts में है, primary और secondary और prefix एक रहेगा. Now, word root किस चीच को denote करता है? हर organic compound में हम लोग एक principle chain consider करते हैं, उसमें present number of carbon atoms को denote करता है word root. Let's say two carbon atoms हैं, तो word एथाएगा, three हैं तो प्रोप आएगा. So, ये मैंने यहाँ पर word roots लिखे हुए हैं, one, two, three, four and so on. जैसे five है तो pen आएगा. Now, next जो हम लोग डिसकस करने वाले हैं वो है primary suffix. Primary suffix क्या चीच को indicate करता है? It indicates nature of linkage in the carbon atoms. मतलब, जो carbon-carbon महाँ पर chain में present है, तो अगर कहीं पर double bond present है, या triple bond present है, या फिर सारे bonds single हैं, तो उसको हम लोग primary suffix की help से show करते हैं, by using these words, a-n-e, e-n-e and y-n-e respectively, for single, double and triple bonds. Now, next one is secondary suffix. Now, secondary suffix indicates the presence of functional groups. Functional groups हर organic compound में present होते हैं, और उनके present होने से ही वो organic compound को different properties provide करते हैं. Now, we have different-different suffix for different functional groups. Now, अब आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं एक चार्ट, जिसमें हम लोगों ने शो किया है various class of organic compounds, मतलब की different-different functional groups, और उनके secondary suffix, जो respectively use होते हैं, organic compound की naming में. सारे students को उसका screenshot लेके रखना होगा, और अलग-लग functional groups के जो नाम है, वो याद करने होंगे, और उनके जो suffix use होते हैं, वो याद करने होंगे. Now, next and final part of name, that is prefix. Organic compound में कुछ substituents होते हैं, या side chains होते हैं, जिनको prefix की जगह पे लिखा जाता है. Now, generally, जितने भी alkyl groups हैं, वो सब prefix में आते हैं, and we have some more substituents, like these groups, halogen groups, NO2, NH2, ये सारे prefix में आते हैं. जैसे suppose अगर chlorine प्रेजन्ट है, organic compound में, तो हम prefix की जगह पे क्या लिखेंगे? chloro, BR प्रेजन्ट है, तो bromo, and so on. So, आज जो हमने डिसकस किया, ये सारी basic knowledge थी, एक organic compound का naming करने के लिए, and you need to remember these all things, next class में हम लोग कुछ अच्छे examples से start करेंगे, जिससे IUPAC nomenclature clear हो जाएगा. I hope आपको यहां तक अच्छे से समझ में आ गया है, अगर कोई भी doubt है, तो comment section में पूछ सकते हैं मुझसे, and please share my video among your friends. subscribe, subscribe भी करना है चैनल को.